नमस्कार मैं हूं वांचूर इस वक्त आप देख रहे हैं एंट 27 न्योज लोगसभाद चुनाव अब चर्म सीमा पर आचुके हैं लोगसभाद चुनाव होने वाले हैं अब ऐसे में दिल्ली के लोगसभाद चुनावों में साथ लोगसभाद सीट हैं जिन में से एक सीट जिसकी टिकेट कुछ दिनों पहले ही डिकलेयर हुई और ये सीट है उत्री पश्मी दिल्ली की सीट यहां से टिकेट मिला भारतिय ज्वनता पाथी के योगेंदर चंदोलिया को योगेंदर चंदोलिया जो पूर्व में निगम पार्शुद भी रह चुके हैं करोल बाग इलाके से और मेर भी रह चुके हैं पर अब टिकट तु मिल गया पर लोगों का ऐसे में ये कहना है कि करोल बाग की वो नेता थे और उनको टिकट कहां से मिला तिकट मिला उत्तरी पश्मिदली से याने की रोहिनी, किराडी, नरेला, बवाना, नांगलोई, मुंड का ऐसी तमाम विधान सभाई जो हैं वो इस पूरी के पूरी लोग सभा सेट पर आती है अब ये हमने मोटा मोटा पूरे मामले को जाल लिया है अब ऐसे में एक वीडियो शोशल मीडिया पर लगातार वाइरल हो रहा है ये वीडियो कुछ साल पुराना है इस वीडियो में भाजपा के प्रत्याशी योगेंदर चंदोलिया पुलिस अधिकारी को गाली देते हुए नजर आ रहे हैं मा बहन की गाली दे रहा है ऐसे बोल रहे हैं कि तुझे डूटी करना सिखा दूँगा क्या ओन डूटी किसी भी पुलिस अधिकारी को किसी भी ओफिसर को या किसी भी गवर्मेंट करमचारी को इस तरीके की भाषा से सम्बोधित करना या मैं कहूँ कि न केवल यही एक वीडियो बलकि उनका एक और वीडियो सामने आ रहा है जिसमें वो साफतोर से कहते हुए नजर आ रहे हैं कि जाटव समाज को हिंदू देवी देवताओं से पता नहीं क्या समस्त्या है तो दो बयान इस वक्त वाइरल हो रहे हैं सुर्खियों में हैं एक वीडियो मैं एक एक करकर दोनों वीडियो आपको दखाता हूं सबसे पहले ये वीडियो आप देखिए जो इसके अंदर योगेंदर शंदॉलिया खुले में ड्रामा करते हुए नजर आ रहे हैं और धमकाते हुए नजर आ रहे हैं ट्राफिक पुलिस के एक पुलिस वाले कुछ मया बताओंगा इसको इसको जय करना बना तूंगा ग atm पला ये कोंचा टेल सब्सक्रियो सब्सक्राइब था fav क Complete तो आपने साफ तोर से ये पूरा की पूरा वीडियो देख लिया कि नेता जी किस तरीके से गुसाई हुए हैं नेता जी को इतना जादा गुसा आ रहा है नेता जी कुछ करना तो बड़ा चाहते हैं क्योंकि पब्लिक है कर नहीं पा रहे हैं बात सर्फ ये थी कि ट्राफिक अधिकारीयों द्वारा वो अपनी ड्यूटी कर रहे थे पर वो ड्यूटी कहीं न कहीं उन्हें खल जाती है उन्हें उनकी ड्यूटी पसंद नहीं आती और जिस बात को लेकर नेता जी एक के बाद एक एक के बाद एक गालियां देते हुए नजर आते हैं जैसे ये वीडियो शोशल मीडिया पर वाइल हुआ इस वीडियो को लेकर मामला भी दर्ज हुआ था अलग-अलग कारेवाही भी की गई थी जिसको लेकर योगेंदर चुन्दॉलिया ने अपनी जवाब देही भी दी थी पर भारते जुनतापाथी ने ऐसी ही कंडिडेट को इस वक्त चुनाओं में उतार दिया है जिस कंडिडेट के दामन पर अलग-अलग दाग जो है वो विपक्षी दल लगाती हुए नजर आ रहे हैं विपक्षी दलों का साफतोर से ये कहना है कि जस व्यक्ति को एक पुले सधिकारी से बात करने का सलीका तमीज तहजीब ना हो वो व्यक्ति अखर आम नागरिकों के साथ कैसा सुलूग करेगा पर देखना ये हुगा कि लोग सभाच चुनावों में उत्री पश्मित दली जहां से एक तरफ कॉंग्रेस होने वाली है और दूसरी तरफ जो है साफतोर से मैं आपको बता दू योगेंदर श्रंदॉलिया होने वाले हैं अभी तक नामांकन दाखिल नहीं किया गया है पर नामांकन दाखिल होने के बाद ये बिलकुल कंफर्म हो जाएगा कि योगेंदर श्रंदॉलिया वहाँ से चुनाव लड़ेंगे और उसके बाद देखना ही होगा कि दोनों की दोनों जो पक्ष होंगे कॉंग्रेस और बीजेपी दोनों मेंसे किसका पलडा भारी होगा वैसे तो साफतोर से नरेंद्र मोदी जी के चहरे पर वोट डलने वाले हैं साफतोर से जब मैंने भी पब्लिक से बात की तो यहीं पता चला पर देखना ही होगा कि लोगसाबा चुनावों में किसकी होगी जीत और किसकी होगी हार फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही और जो तरीके से मैंने आपको वीडियो सुनवाया है जिस वीडियो में लगातार जो नेता है भारती जो अंतापाती के योगेंदर चुनदॉलिया वो एक तरफ गाली देते हुए नजर आते हैं दूसरे तरफ धार्मिक भावनाओं को आहत करने वाली बाते बोलते हुए नजर आते हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों की किराया है अपने नाए नीचे कॉमेंट सेशन में लिकर जरूर बताएं फिलाल के लिए मैं मांचु मुद्गल इस वीडियो में इतना ही देखते रहें N27 News आप देख रहे हैं N27 News पकड़ हर खाबर पर